नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yodha IAS पर। मेरा नाम है जितेंद्र और मैं लेकर आया हूं आपके लिए आज के The Hindu अखबार से प्रमुख खबरों का विश्लेषण। आज दिन है गुरुवार और डेट है दिसंबर 28, 2023। तो अब ज़्यादा देरी नहीं करेंगे और शुरू करेंगे अपना आज का The Hindu अखबार का विश्लेषण। News paper analysis स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे आग्रह करता हूं कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप अपने डिवाइसेस के ऊपर पा सकें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तो Rajnath meets kin of dead civilians, promises justice. तो पहली खबर जो हमारी होने जा रही है वो भारत के union territory Jammu and Kashmir से होने जा रही है। यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में हमें देखने को मिला था कि करीबन पिछले हफ्ते चार वहाँ पर जवानों की शहादत हो गई थी एक आतंकवादी हमले में। इस आतंकवादी हमले के हो जाने के बाद जो आर्मी की इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है वो जाकर रेड्स करती है अलग-अलग जगह पर और नौ लोगों को हिरासत में लिया जाता है आर्मी के द्वारा। उसके बाद जो लोकल एविडेंसेस हैं उनके द्वारा बताया जाता है कि उन नौ लोगों के साथ बहुत बर्बरता की जाती है, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है। और इसी दौरान एक वीडियो भी रिलीज़ होकर आ जाता है जिसमें देखा जा सकता है कि भारतीय सेना के कुछ जवान उन युवकों को किस तरह से मार रहे हैं और जब मार मार के उनकी पीठ वगैरह छील दी जाती है तो उसके ऊपर मिर्च रगड़ी जा रही है। आपको जानना है कि पहले जम्मू एंड कश्मीर एक स्टेट था और आर्टिकल 370 वहाँ पर लागू होता था, जिससे जम्मू एंड कश्मीर को स्पेशल स्टेटस मिलता था। लेकिन अब यहाँ पूरी जिम्मेदारी केंद्र सरकार की आ जाती है, क्योंकि 2019 के बाद से जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख को अलग कर दिया गया है और यूनियन टेरिटरीज बना दिया गया है। तो इसी को लेकर केंद्र सरकार के ऊपर यहाँ पर सीधे निगाहें पहुंची हैं लोगों की, जिसके बाद केंद्र सरकार से डिफेंस मिनिस्टर पहुंचते हैं उन लोगों से मिलने जिनके परिवार वाले अभी भी शोक में हैं, क्योंकि वहां पर जब उन नौ लड़कों को उठाया गया था उसमें से तीन लोगों की वहां पर मौत हो गई थी। इतना ज़्यादा उनके साथ टॉर्चर किया गया कि वो ये टॉर्चर बर्दाश्त नहीं कर पाए और उनकी वहां पर मौत हो गई। इसी को लेकर भारत की तरफ से डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह पहुंचते हैं जम्मू एंड कश्मीर और वहां जाकर वो संवेदना देते हैं परिवार को, जो पीड़ित परिवार है उसे। साथ ही साथ आर्मी से ये दरखास्त करते हैं कि जो भी रूल्स बनाए गए हैं उन रूल्स को ना तोड़ा जाए और अगर कोई भी आप जांच कर रहे हैं तो उस जांच में आपके पास पुख्ता सबूत होने चाहिए और अगर आपके पास सबूत भी हैं तब भी आपको ऐसा बारबेरिक इंसिडेंट यहाँ पर नहीं करना चाहिए। अब आपको जानना है कि आर्मी के जो जनरल हैं वो भी वहाँ पर पहुँचे थे कल, और आज हमें देखने को मिला कि जम्मू एंड कश्मीर पहुँचे हैं भारत के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह। तो ये आप अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं, defence minister Rajnath Singh Jammu and Kashmir के दौरे पर थे और इन्होंने जो मिलिटेंट अटैक से चार लोग जो सोल्जर्स हमारे मारे गए थे पूंछ एरिया में, डेरा की गली नाम है इस जगह का, 21 दिसंबर की ये घटना थी। इसके बाद से मैंने आपको इंसिडेंट बता दिया कि कैसे नौ लोगों को उठाया जाता है, कि इनका उनके ऊपर शक होता है एजेंसियों को और उन्हें उठा लिया जाता है आर्मी के द्वारा और उनके साथ टॉर्चर किया जाता है, जिसमें तीन युवकों की वहां पर मौत हो जाती है। अब इसी चीज़ों को अनफॉर्चुनेट करार दिया है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। अब आपको जानना है कि कितना गंभीर चीज़ है, क्योंकि भारत की सरकार ने खुद आश्वासन दिया था जम्मू एंड कश्मीर की जनता को कि आर्टिकल 370 होने की वजह से जो वहाँ की लोकल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अलगाववादियों के साथ मिलकर, आतंकवादियों के साथ मिलकर यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में हालात बिगाड़ते हैं। इसी को लेकर केंद्र सरकार ने अपने ग्रिप में ले लिया था जम्मू एंड कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेशन को, साथ ही साथ के वहाँ के डिफेंस को। जिसके बाद आप देख सकते हैं कि ये ऐसी अगर कोई घटना निकल कर आती है तो ये डायरेक्ट जो जिम्मेदारी होती है वो केंद्र सरकार के ऊपर पहुंचती है। अगली खबर, Jaishankar meets Putin says he is confident of return of annual summits. तो कल का जिसने हमारे साथ न्यूज़पेपर कवर किया था तो मैंने आपको बताया था कि भारत के external affairs minister S Jaishankar पहुंचे हैं रशिया और ये करीबन चार दिन की विजिट में पहुंचे हैं रशिया। और रशिया में एनुअल समिट चल रहा है एक, जिसमें भाग लेने पहुंचना था भारत के प्रधानमंत्री को, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री वहां नहीं पहुंचे हैं और उनके बजाय भेजा गया है एस जयशंकर को। अब यहाँ आपको समझना है कि रशिया का इस वक्त क्या चल रहा है विश्व के लेवल पे। तो रशिया और यूक्रेन का युद्ध को करीबन दो साल पूरे होने जा रहे हैं और जो सैंक्शंस लगाए गए थे रशिया के ऊपर वो अभी भी बरकरार हैं। यूक्रेन और रशिया का युद्ध अभी भी बरकरार है और बहुत सारा जान और माल का नुकसान वहाँ पर अक्सर हमें देखने को मिल रहा है।
इसके बाद आपको समझना है कि चाइना जो है वो चाइना हल्का सा सपोर्ट रशिया का करता है, पूरी तरह से चाइना सपोर्ट में नहीं आता है रशिया के, क्योंकि रशिया इस वक्त एक ऑनगोइंग वॉर के ऊपर है और कोई भी देश नहीं चाहता है कि उसके ऊपर दाग लगे कि वो किसी ऐसे देश का समर्थन करता है जिसके ऊपर वॉर करने का एक जिम्मा फोड़ा गया है। एक आप खबर देख सकते हैं, ammonia leak from pipeline triggers scare at night, 52 admitted to hospital in Chennai. तो यहाँ Chennai से एक खबर निकल कर आ रही है कि Chennai में एक वहाँ पर फैक्ट्री थी जिस फैक्ट्री का नाम था कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड। ये एक फर्टिलाइज़र बनाने का प्लांट था और कल खबर निकल कर आई कि कल करीबन शाम को सात बजे से यहाँ पर जो इसका अंडर वाटर सप्लाई पाइपलाइन है इसमें लीकेज हो जाता है और इसमें लीकेज हो जाने के कारण से अमोनिया गैस वहाँ पर रिलीज़ होने लगती है और जो लोग वहाँ आसपास रहते हैं उन लोगों को उनके घर छोड़ने पड़ते हैं क्योंकि वहाँ सांस लेने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। अब इसके बाद इसी से एक रिलेटेड आप आगे न्यूज़ देखेंगे मेरे साथ, तो यहाँ पर देख सकते हैं National Green Tribunal court takes suo motu cognizance of Tamil Nadu gas leak. तो आपको जानना है कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल की बेंच दिल्ली में बैठती है और इसमें इसे बनाया गया था 2010 में और इस बेंच में सुप्रीम कोर्ट के जो रिटायर्ड जजेस होते हैं वो इसका पैनल बनाते हैं और सुप्रीम कोर्ट के जो रिटायर्ड जजेस हैं उससे इसका पैनल कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर हमें देखने को मिला कि जो मैंने आपको न्यूज़ बताई कि Tamil Nadu के अंदर कैसे अमोनिया गैस लीक होने लगती है एक फर्टिलाइज़र प्लांट के अंदर से, जिसे देखकर नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने सुमोटो, क्योंकि आपको जानना है कि जो अमोनिया गैस है अगर उसे कोई व्यक्ति उसे इनहेल करता है तो उसे बहुत ज़्यादा उसका दुष्प्रभाव देखने को मिलेगा। अब इसी चीज़ को लेकर नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने खुद ही एनवायरमेंटल कंसर्न से लेकर इस चीज़ को स्वतः संज्ञान लिया है। आगे हम चलते हैं। Rahul to begin Bharat Nyaya Yatra on January 14। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे भारत जोड़ो यात्रा कराई गई थी कांग्रेस पार्टी के द्वारा और राहुल गांधी ने इस भारत जोड़ो यात्रा को लीड किया था, उसी तर्ज पर एक नई यात्रा यहाँ शुरू होने जा रही है जिसका नाम दिया जा रहा है भारत न्याय यात्रा। ये 14 जनवरी से शुरू होगी और ये करीबन दो महीने के लिए चलेगी। इसमें 6200 किलोमीटर का स्क्वायर कंप्लीट किया जाएगा और मणिपुर से चलकर ये मुंबई यात्रा पहुंचेगी।
और करीबन 14 राज्यों से यहाँ पर जो वहाँ के सोशल फैक्टर्स हैं, इकोनॉमिक फैक्टर हैं और जो पॉलिटिकल जस्टिस की बात है, उस चीज़ों को काउंटर करने के लिए कांग्रेस पार्टी यहाँ पर लोगों के बीच में पहुँचेगी और उनसे बात बताएगी कि कैसे, क्योंकि विपक्षी दलों का इस वक्त साफ आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी जो कि इस वक्त गवर्नमेंट में है, उसने टोटल जो डेमोक्रेसी की एथिक्स होती हैं उसे ब्रेक कर दिया है। क्योंकि हाल ही के दिनों में हमें देखने को मिला था कि कैसे विपक्षी दलों को पार्लियामेंट से हटा दिया गया था, उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था सेशन के लिए, और उनकी गैर मौजूदगी में ऐसे ऐसे बिल लाए गए थे जैसे क्रिमिनल बिल्स भी वहाँ हमें देखने को मिले थे। तो इन सब चीज़ों को लेकर जो विपक्ष है उसका कहना है कि लोकतंत्र यहाँ पर खतरे में है बहुत ज़्यादा भारत के अंदर, और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर ये रणनीति बना रहे हैं। और इस रणनीति से आपको देखने को मिल रहा है कि भारत न्याय यात्रा की शुरुआत की जा रही है 14 जनवरी से। आगे एक खबर देख सकते हैं, only 23 crore Covid 19 booster doses provided. तो यहाँ ये डाटा निकल कर आया है जिसमें पाया गया है कि कोविड 19 की जो बूस्टर डोजेज हैं, जो वैक्सीन की, वो केवल 23 करोड़ लोगों को अभी तक मिली है। क्योंकि अभी कंसर्न में आ रहा है कोरोना वायरस दोबारा से, क्योंकि एक ही दिन में 529 केसेस देखने को मिले हैं भारत के अंदर। तो यहाँ पर जब डोजेस की बात की गई कि क्या वैक्सीन के डोजेस दिए जा रहे हैं लोगों पे और लोगों ने कितने डोजेस लिए हैं, तो पाया गया है कि जो बूस्टर डोजेस लेने की लोगों की संख्या है वो केवल 23 करोड़ लोग हैं। आपको जानना है कि भारत की कुल जनसंख्या जो है वो 140 करोड़ के करीबन पहुंचती है, तो उनमें से केवल 23 करोड़ लोगों को अभी बूस्टर डोजेस प्रोवाइड कराए गए हैं। आज के न्यूज़पेपर से बस इतना ही था। कैसा लगा आपको हमारा आज का The Hindu अखबार का विश्लेषण, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप अपने डिवाइसेस के ऊपर पा सकें। अपना बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद।